कुछ लोगों को सिर्दर्द की बहुत जदा प्रोब्लम रहती है और सिर्दर्द के कारण भी बहुत होते हैं कभी-कभी तो ऐसा होता है कि हमको जुकाम है या साइनस की प्रोब्लम है इसकी वज़े से भी सिर्दर्द होता है या कभी-कभी तनाव, स्ट्रेस की वज़े से भी सिर्दर्द शुरू हो जाता है सीजन चेंज होता है, मोसम चेंज हुआ और सिर्दर्द भी स्टार्ट हो गया माइग्रेन की वज़े से, सर्वाइकल की वज़े से, बैक पेन की वज़े से भी सिरदर्द रहता है डैजिस्ट अगर आपको अच्छे से नहीं हुआ, आपने खाना खाया वो अच्छे से डैजिस्ट नहीं हुआ है तो सिर्दर्द इस वज़े से भी स्टार्ट हो जाता है तो सिर्दर्द का कारण कोई भी हो इन सभी का solution मैं आपको इसी वीडियो में बताऊंगा एक मुद्रा है जिसका practice आपको दीन में 3 बार करना है कितनी बार करना है? दीन में 3 बार 6-6 मिनट के लिए पर उस मुद्रा के काफी सारे benefit और भी है जैसे high blood pressure के case के अंदर ये मुद्रा आपको बहुत benefit देने वाली है आपका stress का level कम हो जाता है sinus के case के अंदर जब सूजन होती है तो वो सूजन को कम करने में भी ये मुद्रा आपको बहुत benefit देने वाली है मोटापा कम कर सकती है कोलिस्ट्रोल का लेवल कम हो सकता है बलड प्रेशर को ठीक किया जा सकता है डाइबिटीज के केस में भी आपको इस मुद्रा से बहुत बेनिफिट होने वाला है तो ये मुद्रा आपको बनानी क्या से है? ये बताने से पहले मैं आपको फिर से बोल रहा हूँ ये मुद्रा आपको दिन में तीन बार प्रैक्टिस करनी है कितने कितने मिनट्स के लिए? 6-6 मिनट्स के लिए तो 6-6 मिनट्स के लिए आपको इस मुद्रा का प्रैक्टिस तीन बार करना है अब बात आती है कि मुद्रा हम बनाएंगे कैसे सिंपल सी बात है ये हमारा हाथ है आपको क्या करना है जो हमारा ring finger है उसको हमारे अंगूठे के base पार्ट पे टच कराना है और अंगूठे से हमको बाकी की दो उंगलियों से मिला लेना है और हमारी जो सबसे चोटी उंगली है ये हमारी सीथी रहेगी तो हमने क्या किया है ध्यान से देखे फिर से ring finger को अंगूठे के base part पे touch कराया है और अंगूठे से index finger और जो हमारी middle finger है उस से मैंने touch कराया है और हमारी जो little finger है उसको मैंने सीधा रखा है अब इस मुद्रा को as it is आप अपने घुटने पर रख लीजिए ये आपकी महाशीर्ष मुद्रा बन गई है इस मुद्रा को हम बड़े सिर्की मुद्रा भी बोलते हैं इस मुद्रा का प्रेक्टिस आपको दिन में तीन बर करना है 6-6 मिनट के लिए पर फिर भी मैं आपको एक बात और बताना चाहता हूँ कि अगर आपको सिर्दर्द कभी अचानक हो भी जाता है तो इस केस में आप आप दो गिलास गुनगणा पानी पीजिए हो सकता है कि सिर्दर्द आपका तुरंट गाया भी हो जाए पर फिर भी अगर आपको लग रहा है कि आपका सिर्दर्ध continue चलता रहता है कुछ दिनों से problem भी आ रही है आपके सामने तो सिर्दर्ध का चाहे कोई भी कारण हो आप इस मुद्रा का practice कीजिए This is महाशीर्ष मुद्रा दिन में 3 बर practice करना है 6-6-6 minutes के लिए तो मैंने आपको इस वीडियो के description box में कुछ और important videos के link भी दिये हुए आप चाहें तो वो भी देख सते हैं तो यहां तक का video देखने के लिए आपका धनेवाद